तो गाईज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Samsung की A-series के एक upcoming smartphone के बारे में जो होगा Galaxy A51s यह एक 5G smartphone होगा और बहुत से customers ऐसे हैं जो Samsung के mid-range 5G smartphones का wait कर रहे हैं तो अब आने वाले time में Samsung की और से A के बाद एक कई 5G smartphone देखने को मिलने वाले हैं तो इस वीडियो में हम बात करेंगे Samsung Galaxy A51s के बारे में इसमें आपको 5G के साथ अच्छी performance भी देखने को मिलेगी तो स्वागत आपका KDC रटेक पर पूरी जानकरी के लिए वीडियो में एन्ड तक बने रहें और चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ऐसे ही टेक वीडियो देखते रहने के लिए अगर बात करें इसके specs के बारे में तो इसमें एक 6.5 इंच की Super AMOLED डिस्पले देखने को मिलेगी जो की Full HD Plus डिस्पले होगी वहीं बात करें इसके design की तो इसमें punch hole design में selfie camera देखने को मिलेगा साथी fingerprint sensor भी display में देखने को मिलेगा जहां इसके front में Gorilla Glass 5 की production देखने को मिल जाएगी जो की एक काफी अच्छी बात है वहीं बात करें इसके performance की तो यह Snapdragon 765G प्रोसेस के साथ आएगा तो यहां पर आपको 5G के साथ में काफी smooth performance भी देखने को मिल जाएगी इसके साथ इसमें 6GB और 8GB के दो RAM variant देखने को मिलेंगे और 128GB की internal storage देखने को मिलेगी जो की overall काफी अच्छा smartphone होगा जहां बात करें इसके camera's की तो इसके rear में 48MHz का primary camera वाला quad camera setup देखने को मिलेगा वहीं front में 32MHz का selfie camera होगा जहां पर इसमें single take जैसे camera features देखने को मिल जाएगे जो के camera wise भी एक अच्छा smartphone होने वाला है वहीं इसमें 45MHz की battery होगी और box में 25W का fast charger भी देखने को मिल जाएगा इसके अलावा इसमें USB Type-C charging port और 3.5mm का audio jack देखने को मिल जाएगा जो के out of the box Android 10 और One UI 2.1 के साथ आएगा साथ इसमें NOX security का full support भी देखने को मिल जाएगा वहीं बात करें इसके price और launch date की तो यह है expected एक इसके base variant का price 28-30,000 के बीच देखने को मिल सकता है वहीं Samsung इसे October के first week तक launch कर सकता है अगर Samsung इसे इन specs साथ इसी price में लाता है तो यह है one of the best smartphone होगा जो 30,000 के under आता है तो दोस्तो फिलाल वीडियो में इतना ही वीडियो अच्छ लागा तो वीडियो को लाइक करें साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तके आपको upcoming smartphones की update मिलती रहे Thank you for watching